मैं 15 मिनट तक अपनी सासे रोग सकता हूँ सस्क्राइब बटन को चुके तक से घंटा दबा सकता हूँ टिंसर नहीं ले निका बना दिये मैंने वीडियो उसको समझना आपका का में काली लिनिक्स कोई rocket science है क्या नहीं भाईया कोई rocket science नहीं बहुत छोटी सी चीज है लोगोल ने यूट्यूब पर दुआ मचा कर रखा है वह काली लिनिक्स बहुत हार होता है hackers यूज करते हैं यह फला डिमकाना बहुत ही छोटी सी चीज है अगर यह वीडियो लास तक देखते हैं तो काली लिनिक्स से लिटे सारे प्रॉल्म आपके solve जाएंगे तो मैं हूँ प्रद्विम रहा है सुड़ो पराटिक से और एक certified ethical hacker तो चलिए वीडियो सुरू करते है गाइस देखिए काली लिनिक्स एक operating system है फॉर इन एक्जामपल अगर आप phone यूज करते हो android का android भी एक operating system में mobile phones के लिए और apple के phone में जो यूज होता है iOS वो भी एक operating system है पहले windows phone आते थे तो वो भी एक windows का operating system है तो यह तीडो में चीजे बरावर होते है बस उसका जो इंटर चीजे सब चीज सपोर्ट करते है बस एक platform चेंज कर दिया जता है वही सेम चीज होती है Linux, Mac और Windows के लिके अब काली Linux एक debian based distribution है Linux का ठीक है अब हम बात करते है Windows Linux में अंतर क्या होता है यह सब क्या है Windows भी एक operating system है Linux भी operating system है और Mac भी एक operating system है बस दोने में कुछ-कुछ kernel वग operating system है जहां पर hackers इसलिए जिसको यूज करते है कि उटको बहुत सारे pre-built tools मिलते है Windows में भी hacking आप आराम से कर सकते है मैं यह नहीं बोला हूँ Windows में hacking नहीं हो सकती लेकिन hackers काली Linux इसलिए प्रिफर करते है क्योंकि Windows में आपको graphical form मिलेगा और जहां भी आपको graphical form मिलता है वहां पर आपको patience की जरुवत होगी लेकिन आपको time बहुत कम दिया जाएगा वहां पर विंडोज जैसे में अगर आप यूज करेंगे तो आपका time भी जाएगा और GUI mode में कोई उतना ध्यान नहीं देता है क्योंकि आपको atlas result ही है तो बढ़ते है काली Linux के संग अब काली Linux आप जैसे ही install करते हो उसका पूरा same चीज होगा काली Linux में जैसे Windows में आप फाइल यूज करते हो काली Linux में यूज कर सकते हो कापी पे सब चीज होता है ऐसा नहीं है कि बस code लिखना होता है code is the sense.terminal होता है Windows में जो cmd होता है काली में वो टर्मिनल होता है अब cmd पर कम काम करते हो तो काली में भी आप अगर चाहा है तो टर्मिलर पर कम काम कर सकते हैं लेकिन जैसे करके आप काली Linux सीख रहे हैं तो आप धीरे धीरे अपने जो भी इस्किल्स उनको इंप्रूफ कर सकते हैं अब बात करते हैं काली Linux आपने इंस्टॉल वगरा कर लिया YouTube पे बहुत सारी वी अब करेंगी आपको एक टर्मिलल दे दिया जाएगा और कुछ-कुछ pre-build tools मिलेंगे जैसे इन्फोर्मेशन gathering, social engineering के लिए मिल जाएगा उसके बाद Enumeration के लिए मिल जाएगा, vulnerability analysis के लिए मिल जाएगा, cryptography के लिए मिल जाएगा तो वहाँ पे difference यह है Windows और Kali Linux में काली Linux में आपको attacking के लिए pre-built tool मिलते हैं जैसे कि आपको दो लोग है एक आपको सबजी खरीद के दे रहा है लो भईया इसकी सबजी बनाओ और खा जाओ और दूसरा बंदा है कि वो सबजी खरीद के ला रहा है पका के आपको अच्छे से चौप वगरा करके पका होगा कि आपके सामने पर प्रोसरा है कि आपको खाना है तो आप किसको prefer करेंगे भाया जो बना के दिया है उसको ही prefer करें क्योंकि आपका time waste होगा जो चीज़ दूसरा कर दिया पहले से उसको आप कुद क्यों करें तो यही काली Linux में भी होता है अब बात करते है प्राइवेसी को लेकर विया विंडोस जो है आपका प्राइवेसी में थोड़ा वो छेड़ चाड़ कर देता है क्योंकि विंडोस अपने जो भी अपडेट्स वगरा है उनको देखने के लिए वो आपके बहतर के लिए आपके कुछ-कुछ चीज़े फाइल्स वगरा हो चेक करते हैं आपके लैप्टॉप में क्या चला आपके PC में क्या चला वो देखता है लेकिन वही बात करें Linux की तो वो ओपन सोर्स है ओपन सोर्स बुले तो वहाँ पे उसको कोई भी यूज़ कर सकता कोई पेमेंट आपको नहीं देनीक जरूवत है अब यह ओपन सोर्स में आप जो मन तो इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मर्जी का सब कर सकते हैं वहाँ पे आपके लिए एक अच्छी खासी में कोई जंजीर नहीं मिलेगी मतलब जैसे कि Mac और Windows में ऐसा कर दिया गया है कि आपको एक सोने के पीड़े में कैद कर दिया गया है आपको लग रहा कि हाँ भी मैं सही हूँ और Android और Linux में क्या किया गया है कि आपको एक खुले मैदान में छोड़ दिया गया है हलाकि मैदान सुखा है लेकिन आपको दोड़ना है जिदर जाहिए उदर करिए तो वही करके Linux और इसमें अंतर अब यह प्राइवसी की बात करते हैं Linux में आपको Tor Roger का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन जो सर्च इंजर बाई डिफोल्ट मिलता है वो होता है डगडग गो अब डगडग गो के बारे मैंने वीडियो बना के रखी यहाँ पर आप देख सकते हैं Google वर्सेर डगडग गो डगडग गो सही है गूगल सही है अगर आप प्राइवसी को ज्यादा अब बात करते हैं Linux में और और क्या क्या हम चीज कर सकते हैं Linux में जो टर्मिनल होता है वो CMD के टर्मिनल से थोड़ा अच्छा स्ट्रॉंग होता है क्योंकि वो डिरेक्ट आपके जो भी करनल है उस पे काम करता है उसके संग मिलके काम करने का मतलब कि आप बहुत सारे hacking attacks को अंजाम दे सकते हैं आप brute force कर सकते हैं आप DDoS कर सकते हैं आप बहुत सारे tools और आपको यूज कर सकते हो प्री बूल जो tool मिलते हैं तो आपको जानने में थोड़ी असानी होगी क्योंकि भईया कोई आपके सामने प्रोश से खाना दे रहा है तो आपको समझने में असानी होगी क्या क्या मिला है क्या नहीं मिला है और आपका time भी नहीं waste होगा अब अगला factor आता है काली Linux का एक advantage है काली Linux ने हाली में अपडेट किया पहले तो ओपडेट नहीं था लेकिन अभी में हाल में एक update आया जिसमें आप Windows क्लोनिंग कर सकते हैं Windows क्लोनिंग बोले तो Windows की तरही आपका काली Linux पुला देखेगा पूरा आपका काली Linux Windows बन जाएगा वहाँ पे आप विंडोज करेंगे और अब काली यूज करेंगे लेगर जी विंडोज यूज करेंगे तो वहाँ पे अच्छा खासा फाइदा मिला है अब इसके बाद कुछ और चीजे निकल के आती है विंडोज में जो आपको प्रोडक्स मिलते हैं माइक्रोसफ वर्ड यह सब इमकाना पेंट और और पॉर्पॉइंट एक्सल तो यह सब पेड होते हैं आपको पे करना पड़ेगा इनको खरीदने के लिए क्रैक भी आप कर सकते हैं लेकिन वही अगर हम लोग लिनिक्स की यूज करने में यूज करके देखिए फिर आप विंडोज आपको यूज करने का मन नहीं करेगा तो यह थी मेरी कुछ न की वीडियो की काली निक्स वर्सेस विंडो कौन सा यूज करना चाहिए मेरे इसाब से आप काली निक्स कर सकते हो लेकिन एक ग्राफिकल फॉर्म मिल लेकिन जो चीज काली Linux में चलेगी वो Windows में नहीं जलेगी तो यहाँ पर काली Linux वाले को हो रहा है तो मैं आपको यह बोलूँगा कि आप क्या करिए कि एक पार्टीशन बनाइए पार्टीशन बनाने के बाद आप काली Linux को दूल बूट पर इंस्टॉल कर लिए जब आपको लेकि मुझे हैकिंग से लेटर कुछ नया सीखना है मैं काली Linux दिरी दिरी सीखना है तो आपके पास पड़ाई है तो ऐसे भी आपको Windows भी मिलका है काली Linux भी मिलका है कई भी फूल बूट मत करे डूल बूट करके रखिए क्य की तरह इंटरनेट पे बी से बी सिक्योर